हम आपको HSB 187 Blender में से Switch Chain करने का तरीका दिखा रहे हैं Switch Chain करने के लिए ये Screw Diver Plyer और ये Cutter की जरूरत पड़ेगी सबसे पहले हम एपाइपाउसन को इस तरह से निकालेंगे उसके बाद हमें इस तरह से निकालेंगे इसके बाद इस सोपिस रिंग को इस तरह से निकालेंगे अब हम फ्रांट कवर और बेक कवर के तिनों सक्रू को इस तरह से निकालेंगे तरह से उसके बादे जसे निकालेंगे पर जुदिंगे प्रांट को इस वह जाम इस तरह से निकालेंगे हमें पर रपाइपाइपाईटेंगे लड़े लगाल प्रप चर्प्त करवा के लोगा है अब हम फ्रांट और बेक कवर को इस तरह से निकालेंगे बार अब हम स्विच को इस तरह से बार निकालेंगे अब हमारी स्विच पुरी तरह से निकल गई है अब हम यहापे नई स्विच का कनेक्शन करेंगे स्विच के एक चले को पावर कोड के रेड के साथ चुलेगे और दूसरे वायर को मोटर के रेड के वायर के साथ चुलेगे अब हमारी स्विच का कनेक्शन हो गया है अब हम स्विच को इस तरह से रख कर स्विच केप को इस तरह से बिठाएंगे उसके बाद फ्रंट कवर को इस तरह से बिठाएंगे अब हमारी स्विच का कने वायर को इसे बिठाएंगे अब हम फ्रांट और बेक कवर के चारे स्क्रू को फिट करेंगे करेंगे मासल추 रफचानców और पिट कवर मेंगे Tortach करेंई कि बेक का बैस्ट और बेक सकते अराे उसके बाद हम इस ओप इस रिंग को इस तरह रखकर फिट करेंगे अब हम फ्रंट को और सोप इसको इस तरह से फिट करेंगे अब हमारा एब्लेंडर पुरी तरह से रेडी हो गया है इसल करेंगे लेया है झाल झाल